हेलो फ्रेंड, मैं अक्षय कुमार डेंडवाल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल nursing पाठशाला पे। फ्रेंड, अपन लोगों ने कम्युनिटी हेल्थ nursing के अंदर कम्युनिटी हेल्थ nursing के अंदर अपना टॉपिक चल रहा था, वो चल रहा था वैक्सीन के बारे में। अपन लोगों ने वैक्सीन के बारे में स्टडी की थी, फिर अपन लोगों ने वन बाय वन वैक्सीन पढ़ना स्टार्ट किया था, तो अपन लोगों ने बीसीजी वैक्सीन है वो कंप्लीट कर लिया था, बीसीजी वैक्सीन के बारे में स्टडी कर ली थी। आज का अपना जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा measles vaccine के बारे में। आज का टॉपिक रहेगा वो रहेगा नेक्स्ट वैक्सीन रहेगी measles vaccine. तो आज अपन बात करेंगे measles vaccine के बारे में। तो वन बाय वन अपन जो भी measles के अंदर क्वेश्चन बनते हैं, पॉइंट बनते हैं, उनके ऊपर डिस्कस करते हैं। फ्रेंड, फर्स्ट क्वेश्चन बनता है फ्रेंड कि measles जो वैक्सीन होती है वो कौन सी वैक्सीन होती है? तो लाइव वैक्सीन होती है, किल्ड होती है, टॉक्सिक होती है। तो अपना आंसर क्या जाएगा? लाइव एटेन्यूटेड वैक्सीन। अपन लोगों ने ट्रिक पढ़ी थी ना फ्रेंड कि बॉयज लव दी क्राइम। तो ये कौन सी वैक्सीन होती है? Measles vaccine live attenuated vaccine होती है। सेकंड क्वेश्चन बनता है फ्रेंड कि जो measles vaccine होती है उसको अपन डायल्यूटेड किसके अंदर डायलेट जो ये किसके अंदर आती है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो बात करते हैं ये किसके अंदर आती है? पाउडर फॉर्म में आती है। तो पाउडर फॉर्म में आती है तो फिर इसको डायलेटेड भी करना पड़ेगा। तो किसके अंदर करते हैं अपन इसको? डिस्टल वाटर के अंदर। किसके अंदर करते हैं? डिस्टल वाटर के अंदर करते हैं। उधर ही अगर अपन लोग बीसीजी की बात करें, अपन लोगों ने बीसीजी के अंदर बात की थी कि बीसीजी को किसके अंदर करते हैं? बीसीजी को करते हैं नॉर्मल सेलाइन के अंदर। याद रखना फ्रेंड, ये क्वेश्चन आ चुका है कि बीसीजी जो वैक्सीन है उसको डायल्यूटेड किसके अंदर करते हैं, तो आंसर क्या जाएगा? नॉर्मल सेलाइन। और वही अगर क्वेश्चन पूछे measles vaccine के बारे में तो आंसर जाएगा डिस्टिल वाटर। ठीक है फ्रेंड, आंसर जाएगा डिस्टिल वाटर। और बीसीजी के बारे में पूछे, बीसीजी के बारे में पूछे तो आंसर जाएगा नॉर्मल सेलाइन के पास। ठीक है फ्रेंड, ये चीज़ अपन लोगों ने देख ली। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, थर्ड पॉइंट की बात करें, ये बात कर ली डायल्यूटेड किसके अंदर करते हैं? डिस्टिल वाटर के अंदर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है फ्रेंड कि इसका रूट कौन सा होता है? रूट कौन सा था? रूट होगा सबक्यूटेनियस। कौन से रूट से देते हैं? सबक्यूटेनियस रूट से देते हैं। और बीसीजी वैक्सीन को कौन से से दिया था अपन लोगों ने? इंट्राडर्मल रूप से दिया था। फ्रेंड, इधर रिवीजन भी चल रहा है अपना, इधर क्लास भी चल रही है, तो अपन लोगों ने जो measles vaccine है वो देंगे अपन सबक्यूटेनियस। ठीक है फ्रेंड, अब बात करते हैं अमाउंट की। अमाउंट की बात करें तो 0.5 एम एल और बीसीजी की अमाउंट कितनी थी फ्रेंड? बीसीजी की अमाउंट थी 0.05 एम एल एट बर्थ और 0.1 एम एल वन मंथ के ऊपर, ठीक है फ्रेंड, वन मंथ के ऊपर zero point one M L और इसकी मीजल्स की बात करें तो zero point five M L देते हैं अपन। रूट की बात कर ली सबक्यूटेनियस, तो फर्स्ट पढ़ा अपन लोगों ने कि लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन होती है measles vaccine. सेकंड अपन लोगों ने बात की कि पाउडर फॉर्म में आती है, उसको अपन डायलेटेड किसके अंदर करते हैं, डिस्टिल वाटर के अंदर करते हैं। और फिर अपन लोगों ने रूट की बात कर ली, रूट होता है सबक्यूटेनियस, और अमाउंट की बात की तो होता है zero point five M L. Friend यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि क्वेश्चन क्या बनता है कि अगर अपन लोग जो measles की वैक्सीन है उसको डायल्यूटेड कर लेते हैं, मतलब measles की वैक्सीन को डायल्यूटेड कर लिया, उसके बाद में अपन उसको कितने टाइम तक यूज कर, कर सकते हैं, तो इसका आंसर जाएगा फोर आवर्स। मतलब measles की वैक्सीन को डायल्यूटेड करने के बाद फोर आवर्स तक अपन उसको यूज कर सकते हैं। आफ्टर फोर आवर्स उसको अपन लोगों को डिस्कार्ड करना ही पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड। तो ये चीज़ अपन लोगों ने स्टडी कर ली है। नेक्स्ट अपना जो टॉपिक रहेगा, जो नेक्स्ट अपना पॉइंट रहेगा वो रहेगा क्वेश्चन रहेगा, नेक्स्ट पॉइंट रहेगा कि measles vaccine है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है फ्रेंड। अपन बात करते हैं कि जो measles vaccine है उसका कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लिकेशन क्या होता है, तो कॉम्प्लिकेशन होता है T S S. T S S का मतलब क्या होता है friend, toxic. T S S का मतलब होता है टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। क्या होता है, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। क्वेश्चन बनता है फ्रेंड यहाँ से कि measles vaccine है उसका कॉम्प्लिकेशन क्या होता है, तो आपका आंसर क्या जाएगा कि उसका कॉम्प्लिकेशन होता है वो होता है टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। तो फ्रेंड ये जो कुछ पॉइंट्स थे measles vaccine के अंदर जो अपन लोगों ने आज स्टडी कर लिए हैं। फ्रेंड यहाँ से एक लॉजिकल क्वेश्चन बनता है, उसकी बात करते हैं अपन। फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन बनता है फ्रेंड कि जो measles की वैक्सीन होती है उसको अपन कब कहाँ देते हैं, सबक्यूटेनियस देते हैं, और बीसीजी की वैक्सीन होती है उसको अपन देते हैं इंट्राडर्मल, ठीक है फ्रेंड। बीसीजी की जब अपन लोगों ने स्टडी की थी तो बीसीजी में अपन लोगों ने बात किया था, बीसीजी को अपन कहाँ देते हैं, लेफ्ट अपर आर्म के अंदर, और इसको देते हैं अपन राइट अपर आर्म। तो फ्रेंड यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि क्या अपन बीसीजी की जो वैक्सीन है उसको राइट अपर आर्म पे दे सकते हैं और इसको अपन लेफ्ट अपर आर्म पे दे सकते हैं? नहीं फ्रेंड, ऐसा नहीं कर सकते। ये क्राइटेरिया बना दिया गया है, क्राइटेरिया बना दिया गया है कि जो बीसीजी की वैक्सीन होगी वो लेफ्ट अपर आर्म पर ही लगेगी और जो measles की वैक्सीन है वो राइट अपर आर्म पर ही लगेगी। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि क्यों, ऐसा क्यों? कि इसलिए फ्रेंड, क्योंकि अगर अपन लोगों को एट फ्यूचर ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि बच्चे को बीसीजी की वैक्सीन लगी हुई है कि नहीं लगी हुई है, मीजल्स की वैक्सीन लगी हुई नहीं लगी हुई है, तो उसके लिए एक स्पेसिफिक पॉइंट बना दिया गया है कि मीजल्स की जो बीसीजी की वैक्सीन है वो लेफ्ट अपर आर्म पर ही लगेगी। अगर अपन लोगों को यह आइडेंटिफाई करना पड़े कि बीसीजी की वैक्सीन लगी हुई है नहीं लगी हुई, तो अपन लोगों को पेशेंट या जो बच्चा उसका लेफ्ट अपर आर्म ही चेक करना पड़ेगा, और जो अगर मीजल्स की करनी पड़े तो उसका राइट अपर आर्म ही चेक करना पड़ेगा। तो इसलिए अपन बीसीजी की जो वैक्सीन है उसको लेफ्ट पे और मीजल्स की वैक्सीन है उसको राइट अपर आर्म पे ही अप्लाई करते हैं। ठीक है फ्रेंड, thank you friend. अगर आज की क्लास आपको अच्छी लगी तो क्लास को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। Thank you friend.